अफगानिस्तान ने एक बार फिर पाकिस्तान की पूरी दुन्या के सामने इज़त उतार दी है इस तस्वीर को देखिए किस तरीके से ये अफगानी लोग पाकिस्तानी दूतावास में घुस कर बवाल काट रहे हैं ये दस्फीरे जर्मनी की हैं जहां पाकिस्तान के वारेजी दूतावास पर अफगानों ने हमला बोल दिया जर्मनी के फ्रैंकफर्ट में अफगान नागरिकों ने पाकिस्तान की दूतावास में जम कर तोड़ फोड़ की है एक अफगानी शक्स ने तो दूतावास में घुस कर पाकिस्तानी जंडे को भी उतार दिया इस घटना का वीडियो भी सामने आया है जिसमें देखा जा सकता है कि वो दूतावास के अंदर घुस कर पाकिस्तानी जंडा उतार रहा है वहीं दूतवास के बाहर जो भीड इकटा हुई है उसके हाथ में अफगानिस्तान का पुराना जंडा भी दिखाई दे रहा अफगानी लोगों का इस कदर प्रदर्शन देखकर पाकिस्तान ने कराची में जर्मनी की दूतवास की सुरक्षा बढ़ा दी है महीं सोशल मीडिया पर इस घटना को लेकर अफगान नागरिकों का पाकिस्तानी जम कर विरोध कर रहे हमले के पीछे का असली कारण अभी तक पता नहीं चल पाया लेकिन माना जा रहा कि पाकिस्तान की ओर से अफगान शर्नातियों को वापस अफगानिस्तान भेडने से लोग काफी नराज हैं महीं समले का वीडियो शेयर करते हुए पाकिस्तान की टीवी होस्त नजीबा फैज ने जम कर अफगानियों के खिलाब जहर उगला है नजीबा ने लिखा है कि फ्रांकफर्ट में पाकिस्तानी दूतावास पर हमला हुआ जहां कई अफगानों ने वालेजी दूतावास में प्रवेश किया और पाकिस्तानी ध्वज को नीचे गिरा दिया ये घटना अफगानों को खतरनाक, हिंसक, गैर जिम्यदार और अग्यानी के रूप में चित्रत करती है इस तरह की कारवाईयों को जर्मनी की सुरक्षा के लिए खत्रा माना जाता है और जर्मन सरकार इस से ने पटने के लिए कड़े कदम उठा रही है अब पुलिस की गिरफ में आने के बाद इन यूवकों को पश्तावा तो जरूर होगा लेकिन इस पश्तावे से उन्हें कोई फाइदा नहीं होने वाला यदि इन काईरों में बहादूरी होती तो वो अफगानिस्तान से भागने के बजाए फिलिस्तीन के लोगों की तरह अपनी मातर भूमी के लिए लड़ती लेकिन वो विदेशी दान पर जीने वाले रीड विहीन मुफ्त खोर है इस पोस्ट से आपको पाकिस्तान की बॉकलाहट का अंदाजा लग गया होगा आतंकियों को पालने वाले पाकिस्तान पर जब खुद आचाई तो देखिये किस तरह बॉकलाहट सामने आ रही है कहर अफगानी लोगों ने ये हरकत क्यों की इसका पता अभी तक नहीं चल पाया है ब्यूरो रिपॉर्ट भारत तक क्या आत्वाट लोगों पुद आत्वार बाहाँ था जात्वाट बाहाँ पालने लोगों